Finyoedge पे। IDFC first bank को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जहाँ पे IDFC first bank Mumbai Indians के साथ पार्टनरशिप कर दिया है। मुंबई इंडियंस जो क्रिकेट टीम है उसके साथ पार्टनरशिप किया है थ्री इयर्स के लिए। तो इसके चलते IDFC first bank में भी बहुत कुछ हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग इस video में IDFC first bank को लेकर क्या अपडेट है और इसका क्या टारगेट प्राइस रहना चाहिए वो भी देखने की कोशिश करेंगे दोस्तों। रिक्वेस्ट करते video पे पूरा बने रहिए, कहीं भी स्किप मत कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए शेयर मार्केट से जुड़े कंटेंट पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं stock की बातें। दोस्तों IDFC first bank की ओर से एक बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पे बोल सकते देखने को मिला है, जहाँ पे IDFC first bank जो है पार्टनर हुआ है, पार्टनरशिप किया है मुंबई इंडियंस क्रिकेट टीम से। अभी इसके चलते IDFC first bank के ओर से बहुत सारे सर्विसेज प्रोवाइड किया जाएगा। एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि IDFC first bank जो है private sector bank in India has become the official banking partner of the Mumbai Indians, a franchise cricket team that competes in, in, uh, in the Indian Premier League जो IPL हो रहा है। As the official banking partner, IDFC First Bank will provide a range of financial products and services to Mumbai Indians and its player. तो अभी यहाँ पे जो IPL हो रहा है उसके चलते अगर देखेंगे जो मुंबई इंडियंस टीम है उसके साथ पार्टनरशिप किया है IDFC first bank ने। और IDFC first bank जो है ऑफिशियल पार्टनर होने के बाद अभी यहाँ पे बहुत सारे सर्विसेज जो है प्रोडक्ट्स जो है ऑफर करेगा मुंबई इंडियंस टीम को एंड उसके प्लेयर्स को, including banking solution, credit cards and digital banking services, ये सब कुछ प्रोवाइड करने वाला है IDFC first.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
एंड यहाँ पे अगर पार्टनरशिप का देखते हैं तो partnership will also enable IDFC First Bank to engage with the Mumbai Indians extensive fans base across India and leverage the team's brand to increase its visibility and reach. तो IDFC first bank का अगर आप देखते हैं एक बहुत बढ़िया चीज़ क्या है, उसके जो मैनेजमेंट है IDFC first bank है उसके बिजनेस को बढ़ाने के लिए, बिजनेस को ग्रो करने के लिए कुछ ना कुछ अगर देखेंगे तो स्टेप्स लेता जाता है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा बोल सकते हैं कि ये स्टेप है जिसके चलते IDFC first bank का जो एक विजिबिलिटी है, जैसे कि अगर आप देखते हैं तो बहुत सारे बैंक्स प्राइवेट सेक्टर बैंक में अभी IDFC first bank जो है उतना बड़ा बैंक नहीं है, बोल सकते कि बहुत सारे बड़े बड़े यहाँ पे बैंक्स है प्राइवेट सेक्टर में। वहीं पे देखेंगे IDFC first bank जो है बहुत बढ़िया रिजल्ट भी पोस्ट करता है और फिलहाल यहाँ पे जो है एक बहुत बड़ा ये बोल सकते हैं कि पार्टनरशिप हुआ है जिसके चलते IDFC first bank का जो विजिबिलिटी है मार्केट में वो बढ़ जाएगा। The
Why, Dada? Why?
This is business.
partnership is expected to be manually beneficial, uh, mutually beneficial for both the parties, helping them to strengthen their brand positioning and achieving their business object. तो ये बिजनेस ऑब्जेक्ट में भी एक मतलब बोल सकते हैं बिजनेस में भी जो एक बहुत बड़ा फायदा हो सकता है।
आईडीएफसी को। एंड यहाँ पे द पार्टनरशिप देख सकते हैं कि between IDFC First Bank and Mumbai Indians brings together two strong brands that share a commitment to values, ethical practices, social responsibilities and digital innovations. Both brands have built a loyal fan base through marketing campaigns and unique offerings, with IDFC First Bank focusing on customer first solution and Mumbai Indians playing for their fans. तो आप यहाँ पे एक चीज़ अगर देखते हैं तो IDFC first bank का जो सर्विसेज ये प्रोवाइड कर रहा है मार्केट में, और आप बोल सकते हैं कि अभी जो ये पार्टनरशिप के चलते जो सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, क्रेडिट कार्ड से लेके डिजिटल बैंकिंग सॉल्यूशन बहुत कुछ प्रोवाइड करेगा, तो मार्केट में इसका एक बोल सकते हैं कि ये भी होगा जहाँ पे IDFC first bank का बिजनेस और बढ़ सकता है, क्योंकि इसका विजिबिलिटी बढ़ेगा मार्केट में और एक फैन बेस है जो IPL टीम है उसका, तो इसका आगे चल के अगर देखेंगे तो कस्टमर बेस भी उसमें बढ़ सकता है। तो अभी IDFC first bank का चलिए शेयर को लेकर समझते हैं।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
IDFC first bank का आप देख सकते हैं फिलहाल अगर देखेंगे एक दिन के अंदर stock में जो है 0.5% का यहाँ पे एक गिरावट बनता हुआ दिखा है। वही बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है फाइव डेज का एक, एक हफ्ते के अंदर IDFC first bank में 3.8% का गिरावट बना है, वन मंथ के अंदर 3.4% का गिरावट बनता हुआ दिखा है। अभी यहाँ पे देख सकते हैं IDFC first bank के शेयर जो है को शेयर का जो है स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर कहा जा रहा है, अंडर रेडर पे है। ड्यूरेबिलिटी है 65 out of 100, valuation 58.5 out of 100 and momentum जो है 53.2 आउट ऑफ 100। बात करते हैं दोस्तों इसका जो एक टारगेट प्राइस का है, तो यहाँ पे थोड़ा टेक्निकल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। तो उसके आप देखेंगे तो IDFC first bank का शेयर जो फिलहाल अभी है टेक्निकली ये एक न्यूट्रल लेवल पे चल रहा है। टेक्निकली एक न्यूट्रल लेवल पे IDFC first bank का शेयर चल रहा है। आरएसआई इंडिकेटर कह रहा है कि भाई ये जो IDFC first bank का शेयर है ना कि ओवरबोट जोन में है, ना कि ओवरसोल्ड जोन में है। मैकडी इंडिकेटर कह रहा है कि IDFC first bank का जो शेयर है ये एक बेयरिश लेवल बना रहा है, तो हो सकता है कि यहाँ से stock में थोड़ा गिरावट बने यहाँ पे मैकडी का जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वही बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे एक हफ्ते के अंदर अगर आप देखते हैं IDFC first bank का जो इसने एक लो प्राइस बनाया है वो है 53.90 पैसे का, और जो हाई प्राइस बनाया है 56.85 पैसे का। और एक महीने के अंदर तो इसने एक लो प्राइस बनाया है वो है 53 रुपीज़ का, हाई प्राइस बनाया है 58.10 पैसे का। एंड बात करते हैं दोस्तों थ्री मंथ्स के अंदर, थ्री मंथ्स के अंदर इसने एक हाई लो प्राइस दिया था 52.30 पैसे का, हाई प्राइस दिया है 62.75 पैसे का। तो बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे stock में बीच में हम लोग को तेज़ी बनता हुआ दिखा था। अभी यहाँ पे जो एक एवरेज ब्रोकर टारगेट प्राइस देखने को मिल रहा है IDFC first bank के शेयर को शेयर को लेके वो है 68.14 पैसे का। तो 68 रुपीज़ के ऊपर जो है यहाँ पे एक टारगेट प्राइस देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही बढ़िया टारगेट प्राइस है। और अभी यहाँ पे देखेंगे तो बहुत जल्दी अगर देखते हैं तो IDFC first bank के शेयर में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि 68 रुपीज़ के टारगेट प्राइस के लिए हम लोग को अभी तुरंत खरीदना चाहिए, हो सकता है कि इसके लिए थोड़ा समय भी लग सकता है। 68 पॉइंट जो शेयर का प्राइस है जो टारगेट प्राइस है उसके लिए। तो सिक्सटी एट रुपीज़ के लिए टारगेट प्राइस के लिए अगर आप कोई भी शेयर में खरीदारी करते हैं तो हमें लगता है कि थोड़ा समय होल्ड करना चाहिए। दोस्तों इसके शेयर होल्डिंग की बात करते हैं IDFC first bank के, तो जो प्रोमोटर्स है उनके पास थर्टी सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में स्टेक था thirty six point forty seven percent का, और प्रोमोटर्स का देख सकते हैं आप यहाँ पे जो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में स्टेक थोड़ा कम किया है जो कि thirty six point thirty eight percent कर दिया है। एंड पब्लिक जो है थर्टी पॉइंट सेवनटीन परसेंट का स्टेक था पब्लिक के पास, पब्लिक के पास थर्टी सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में, और थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में पब्लिक ने जो यहाँ पे स्टेक कम किया है थर्टी पॉइंट जीरो वन परसेंट कर दिया है। एफ I S के पास स्टेक था नाइनटीन पॉइंट ट्वेंटी एट परसेंट का, और एफ I S जो स्टेक यहाँ पे बढ़ाया है, एफ I S को लगा कि ये शेयर जो है आगे चल के रिटर्न दे सकता है। एंड अदर इंस्टीट्यूशन के पास नाइन पॉइंट नाइनटी परसेंट का स्टेक था और अदर इंस्टीट्यूशन ने स्टेक यहाँ पे कम किया है। म्यूचुअल फंड का बात करते हैं दोस्तों, फोर पॉइंट जीरो नाइन परसेंट का स्टेक था, तो म्यूचुअल फंड ने स्टेक यहाँ पे थोड़ा कम किया है, फोर पॉइंट जीरो वन परसेंट कर दिया है। तो प्रोमोटर्स ने यहाँ पे थोड़ा स्टेक कम किया है, पब्लिक ने स्टेक कम किया है। वही देखेंगे तो जो एफ I S है उन लोगों ने स्टेक बढ़ा दिया है, अदर इंस्टीट्यूशन ने थोड़ा स्टेक कम किया है, म्यूचुअल फंड ने स्टेक थोड़ा कम किया है। तो यहाँ पे IDFC first bank के बारे में अगर देखते हैं दोस्तों, जो अभी एक पार्टनरशिप का यहाँ पे अपडेट देखने को मिल रहा है, इसके चलते हो सकता है कि ये stock में थोड़ा बहुत एक तेज़ी बनता हुआ दिख जाए। और यहाँ पे DISCLAIMER देना चाहेंगे दोस्तों, हम लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं आपको जो है IDFC first bank का शेयर खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करते जब भी कोई शेयर खरीदते या बेचते खुद से एक बार ज़रूर research कर लीजिए कोई भी शेयर खरीदने से पहले या बेचने से पहले। उम्मीद है जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए।